आमें प्रधान मंत्री मोदी का ये पहला दिपोतसब है और इसलिए बहुत खास भी है क्योंकि प्रधान मंत्री नरेंद मोदी छोटी दिपावली के दिन सर्यू तट पर 17 लाख जगमकाते दियों के बीच आरती करेंगे और इसके साती सात वो राम लला के दर्शन भी करेंग जो हैं वो सर्यू के तट पर जलाए जाएंगे सर्यू के तट पर इन दियों से रोष्णी की जाएगी और इन ही दियों से वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाय जाएगा और प्रधान मंत्री नरेंद मोदी छोटी दिपावली के दिन आयोध्या पहुँचेंगे जहां वो राम लला के दर्शन करने के बाद सर्यू तट पर आरती करेंगे और देखिए इसी से जुड़ी एक रिपोर्ट भी आपको दिखाते हैं दिव दिपोट्सों के लिए आयोध्या पूरी तरह से तयार हो चुकी है जी न्यूस की टीम ग्राउंड जीरो पर राम की पैड़ी पर इतिनात की मौजूदगी में 23 अक्टूबर की शाम एक साथ 15 लाख दिये जलाए जाएंगे जो कि पिछली बार के मुकाबले कहीं जादा संख्या में होंगे और आप देखिए राम की पैड़ी काफी भबे दिखाई देगी काफी खुबसूरत आपको दिखाई देगी जैस आयोध्या की शान, आयोध्या के रंग, दीपोट्सो के साथ साथ दिखाई पड़े क्योंकि यहाँ पर लेजर शो का भी आयोजन होता है, आतिश्वाजी भी की जाती है और पूरी तरह से आयोध्या आपको तयार दिखाई देगी, सजी हुई दिखाई देगी, कुस लोग यहाँ पर है, कहां से आयो आप, सर एक्चुली मैं तो बेगुस राय से हूँ, यहाँ परमान सासरब में रहता हूँ, तो कैसी तैयारी दिख रही आयोध्या की, मोदी जी आ रहे है, तैयारी तो काफी भव्य है, और मैं जी नियूज की टीम को भी धन्यवाद देता हूँ क्योंकि हरवर्स की भांती, इस वर्स भी, जो हिंदुत को जगाने का काम, यहाँ काफी संक्या में, लोग आकर काफी विध्यारती हो चाहे, यहां के साधू संतो वहर्स की भांती, इस वर्स भी आते हैं और चैनल के दिखाई देगी इसकी रौनक आपको 23 अक्टूबर की शाम और भी शानदार दिखाई देगी कैमरमेनेस जैदीब के साथ बिशाल पांडे जी मीडिया अयोध्या